Hello friends, welcome to gardening with Hitesh. तेज़ तपती गर्मी में हम अपने प्लांट्स को कैसे बचाएँ और जब ग्रीन नेट भी ना हमारे टेरेस पे हो तो यही हमारा जो है एक बहुत डिफ़िकल्ट टास्क हो जाता है गर्मियों में, तपती गर्मी में, कि हम अपने प्लांट्स को कैसे बचाएँ। तो ये ये आज मैं आपसे अपनी छोटी सी वीडियो शेयर करूँगा इस पे ही कि आप जो है अपने बड़े बड़े प्लांट्स जो लगाए हुए हैं आपने पोट्स में और आपके छत पे जो है कोई भी ग्रीन नेट नहीं है, तो उसे आप जो है अपने प्लांट्स को कैसे बचा सकते हैं तेज़ गर्मी से। ये मेरा एक गार्डेनिया का पौधा है और आप देख रहे होंगे इसके पॉट की जो मिट्टी है नीचे से, इसमें स्पेस बिल्कुल खाली है, कोई भी इसमें प्लांट नहीं है, सिर्फ जो है हमारा ऊपर ऊपर ही प्लांट लगा हुआ है। तो जब हम इसमें वाटरिंग करेंगे और जब इस पर धूप पड़ेगी तो पानी जो है बहुत जल्दी जो है इवेपोरेट हो जाएगा और प्लांट के जो लीव्स हैं सारे ड्रूप हो जाएंगे। तो इस मिट्टी में आपने नमी बनाए रखनी है। तो उसका तरीका क्या है? उसका तरीका है mulching करना। जो भी हमारे पॉट में स्पेस है उस सारी सारी स्पेस को हमने क्या कर देना है, कवर कर देना है। आप किसी भी चीज़ से जो है कवर कर सकते हैं, कोई जो है सूखी पत्तियाँ उससे कवर कर लें, ठीक है। जो स्टोन्स आते हैं वो इसमें रख लें, नारियल मूंगफली के छिलके रख सकते हैं, कुछ भी रख सकते हैं, कोई कपड़ा गीला करके वो रख लें। और ये देखिए, ये भी एक मेरा हिबिस्कस का प्लांट है और इसमें भी जो है नीचे आपको सारी स्पेस खाली दिख रही होगी। तो मैं कैसे इसमें mulching करूँगा? मैं इसमें कोई भी सूखी चीज़ नहीं डालूँगा, मैं इसमें जो है लाइव mulching करूँगा, नेचुरल प्लांट्स जो होते हैं हमारे उनकी mulching करूँगा। ये देखिए, ये बेबी सनरोज़ है, तो इस जहाँ जहाँ इस पॉट में स्पेस खाली है वहाँ मैं इसे इनकी कटिंग्स जो हैं लगा दूंगा बेबी सनरोज़ की। बेबी सनरोज़ आपको पता है हीट को काफ़ी टॉलरेट कर लेता है और समर में इसमें फ्लावर फ्लावरिंग भी होती है काफ़ी अच्छी, और नाम ही इसका सनरोज़ है, सन लविंग प्लांट है। एक तो ये हमारे पॉट की खूबसूरती भी बढ़ा देगा। कैसे? पहले हमारा सिर्फ एक लंबा सा प्लांट लगा हुआ था और नीचे जो भी मिट्टी थी वो बिल्कुल जो है उसमें स्पेस बनी हुई थी, बिल्कुल स्पेस खाली थी, ठीक है। जब ये पूरा पॉट कवर कर लेगा, ऊपर भी प्लांट होगा हमारा और नीचे भी प्लांट्स होंगे, तो वो ऑब्वियसली जो है देखने में खूबसूरत तो लगेगा ही। और दूसरा, जब ये पूरा पूरे प्लांट्स जो भी हम कटिंग्स लगा रहे हैं पूरे पॉट को कवर कर लेगी, तो इसे जो है धूप से भी ये प्रोटेक्शन देगी। और जब हम इसमें एक बार वाटरिंग कर देंगे तो वो वाटर भी जो है इतनी जल्दी इवेपोरेट नहीं होगा, क्योंकि ये पूरा पॉट तो हमारा नीचे से कवर कर देंगे ये वाले प्लांट्स। तो ये natural mulching जो है, लाइव प्लांट्स की mulching जो है काफ़ी बेनिफिशियल होती है हमारे प्लांट्स के लिए तपती गर्मी में। और ये देखिए, अभी हिबिस्कस का प्लांट है, तो इसमें भी सारी नीचे स्पेस खाली है। तो सबसे पहले मैंने मिट्टी की गुड़ाई कर ली है और इसमें मैं बॉलीविन जो जो टर्टल वाइन होती है वो लगा रहा हूँ, छोटी वाली। ये मैंने कहीं लगाई हुई थी, तो इसमें पहले ही जो है रूट्स आई हुई हैं, तो कुछ नहीं करना है, इसको मैं ऐसे ही रख दूँगा। देखिए रूट्स ना भी आए हों, इसे आप ऐसे फेंक दें या इसे कट करके छोटे-छोटे पीसेस में रख दें तो तब भी इनमें ईजिली रूटिंग हो जाती है। तो ये मैंने ऐसे ही रख रहा हूँ, देखिए सब में रूटिंग हुई है। तो ये बहुत जल्दी जो है मिट्टी में जब टच होगी तो बहुत जल्दी इसकी जड़ें मिट्टी को पकड़ लेंगी और पॉट हमारा पूरा भर जाएगा। पहले ही भर चुका है वैसे तो ये पॉट, क्योंकि मैं इसमें काफ़ी लगा रहा हूँ, और नीचे को लटकेगी और भी खूबसूरत लगेगी। ऊपर भी प्लांट्स हमारे लगे हुए हैं, नीचे भी प्लांट्स लगे हैं, देखिए सारी लग चुकी है। और अब हम इसमें वाटरिंग कर देंगे हल्की हल्की। पहले भी हमारी मिट्टी एकदम गीली थी, अब फिर कर देंगे ताकि हमारे प्लांट्स जो है जड़ अच्छे से पकड़ लें। तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप जो है इनमें हार्डी प्लांट्स ही लगाएं। जो भी आपने ऐसे mulching कर ली है नेचुरल लाइफ प्लांट्स की, उसमें आप हार्डी प्लांट्स लगाएं। जैसे वडेलिया लगा सकते हैं, समर का प्लांट है, मोस रोज़ लगा लें, टर्टल वाइन लगा लें जो ग्रीन वाली होती है, टैंगल्ड हार्ट भी आप लगा सकते हैं। तो वैसा करने से हमारा प्लांट भी जो गर्मी से बचा रहता है और पॉट की खूबसूरती भी जो है बढ़ जाती है। तो मैं तो ऐसे ही करता रहता हूँ, कोई भी छोटी-छोटी कटिंग्स जो है प्लांट की जिसमें भी पॉट में जगह है उसमें लगाता रहता हूँ। और कुछ वेजिटेबल्स प्लांट्स भी हैं जो मैंने बोरियों में लगाए हुए हैं, तो उनमें मैं जो है सूखी पत्तियाँ अपने गार्डन के डाल देता हूँ, तो उनमें वो mulching का काम करती हैं। तो अगर आपको मेरी ये वीडियो यूज़फुल लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Happy gardening friends.